Welcome again to JK Civil Services. In this video lecture हम करेंगे current affairs with respect to Jammu and Kashmir for the upcoming examination. नवंबर के मंथ का करंट अफेयर्स हम करेंगे और हम इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करेंगे जो exam JKSSB exam point of view से इम्पॉर्टेंट है। ओके, करंट अफेयर्स देखिए आपको एटलीस्ट एटलीस्ट आपको छः महीने का कवर करना है कम से कम। जब आपका एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम से पहले छः महीने का करंट अफेयर जो है वो अच्छे से आपको कवर करना है। ऑलराइट, और उसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो इवेंट्स हुए हैं वो कवर करने हैं। आपको jk civil services के यूट्यूब चैनल पे में जो जाके एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिस जो specific which is specifically for the current affairs of Jammu and Kashmir, वहाँ पर वहाँ पर मंथली आपको मंथ वाइज आपको प्लेलिस्ट बनी हुई है। जुलाई से अक्टूबर तक का हमने किया है। Now we will cover November, December and January 2022। Alright, so let us start. इससे पहले हमने करा था current affairs of Jammu and Kashmir for the month of November October. ठीक है, अक्टूबर वाला जो हमने पढ़ा था उसमें हमने उसमें आपका एक टाइपिंग एरर हुआ है यहाँ पे अपने पीडीएफ्स में, अपने नोट्स में, प्लीज़ इसको ठीक करिएगा। J and K bank was established, it is not 1935, it is 1938। Alright, एक तो इस एरर को ठीक करिएगा। और मेरा और एक एरर है, छोटा सा एरर नहीं है I guess, आपने हमने इस बैटल ऑफ शालाटैंग के बारे में पढ़ा था, ठीक है, गलती से शायद मैंने बता दिया है कि शालाटैंग एरिया, पिछली वीडियो में शायद मैंने बता दिया कि Shalateng area is in Baramulla, it is not in Baramulla, it is in district Srinagar. Okay, ठीक है, so now let us start for the month of November. So first important current affairs is कि कर्नल संतोष बाबू को मिला महावीर चक्र बट पोस्ट्यूमसली, यानी कि उनकी निधन के बाद। अब कर्नल संतोष बाबू थे कौन? ये कमांडिंग ऑफिसर थे, इनका जो आर्मी का रेजिमेंट था it was sixteenth Bihar regiment, जिनकी डेथ हुई, जिन्होंने अपनी जान दे दी। कब? जब चाइनीज़ के साथ चाइनीज़ अटैक हुआ, कहाँ पे? ईस्टर्न लद्दाख के रीजन में, गलवान वैली में। आपने सुना होगा बहुत, ये जून 2020 में ये इंसिडेंट हुआ था, ठीक है ना। अब इस साल 2021 में इनको महावीर चक्र बट पोस्ट्यूमसली, यानी कि इनकी डेथ के बाद इनको दिया गया। ओके, आपने न्यूज़ में सुना होगा गलवान वैली का ये जो इंसिडेंट है पूरा, चाइनीज़ और इंडिया जो बॉर्डर टेंशन है उसके बारे में आपने सुना होगा, तो थोड़ा सा इसके बारे में आप देख लीजिए। हाँ, इसके अलावा महावीर चक्र जो है ये second highest war time gallantry award है आफ्टर परमवीर चक्र। देखिए, दो तरीके के गैलेंट्री अवार्ड्स हमें मिलते हैं, war time gallantry awards and peace time gallantry awards. इसके बारे में मैंने प्रीवियस लेक्चर में अच्छे से प्रीवियस I guess सितंबर या अक्टूबर सितंबर के मंथ वाले करंट अफेयर्स में डिटेल में बताया है, आप चेक कर सकते हैं। ओके, अब देखिए जो गलवान वैली है इसका क्या इसका क्या क्या इशू चल रहा है, क्या जो चाइनीज़ आर्मी है, जो चाइना है, क्यों इलीगली इंडियन लैंड पे जो है वो आ रही है। सी स्ट्रैट देखिए इंडिया ने कंस्ट्रक्ट करी है यहाँ पे। सबसे पहले आप देखिए 1962 में इंडो चाइना जो वॉर होती है, ठीक है ना, इसमें चाइना जो है इलीगली इंडिया का, जे एंड के का ये वाला ईस्टर्न लद्दाख वाला ये जो अक्साई चिन रीजन है, इसको चाइना एडमिनिस्टर कर रही है। ये जो ये जो डार्क डिमार्केशन है, this is your line of actual control, और यहाँ पर कहीं पड़ता है आपका गलवान वैली। ओके, देखिए इस तरफ से इंडिया ने बिल्ड की है दौलत बेग ओल्डी रोड, जो इंडिया के लिए स्ट्रैटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि वो अपनी जो बॉर्डर एरिया है इस तरफ से इस पर नज़र रख सके। Okay, this is Daulat Beg Oldi road to up to ये लेह तक कनेक्ट करती है, ठीक है। अब आपने सुना होगा कि चाइना जो है इन्होंने इन इलीगली इंडियन लैंड पे जो है वो आ गई है, आपने सुना होगा पैंगोंग सो लेक तक आ गई। इसी तरह चाइनीज़ आर्मी जो है वो गलवान वैली में जो line of actual control cross करके इस तरफ इन्होंने अपने टेंट्स लगाए थे, ठीक है। हुआ क्या था कि इसके बाद जब इलीगली इन्होंने इंडियन आर्मी ने देखा, इसके बाद इंडियन आर्मी और चाइनीज़ आर्मी के बीच में एक एग्रीमेंट भी हुआ, ठीक है। तो that was जो डी एस्केलेशन, यानी कि अपने टेंट्स चाइनीज़ आर्मी को कहा गया कि अपने टेंट्स जो है वो हटा दो, और उन्होंने हटाए भी। बट एक इंसिडेंट क्या हुआ जून में 2020 में, when Chinese army ने अपने टेंट्स नहीं हटाए, वहाँ पर एक इंसिडेंट हुआ between the Indian army and Chinese army, जिसमें कर्नल महेश बाबू जो है ये इन्होंने अपनी जान गंवा दी। विद प्लस आपने न्यूज़ में सुना होगा कम से कम बीस ट्वेंटी सोल्जर्स का जो है निधन हो गया था। ऑलराइट, तो जोग्राफिकल लोकेशन देखिए, इसका जो गलवान वैली है ये हमारे काराकोरम रेंज में पड़ता है, ठीक। और साथ ही साथ गलवान वैली का नाम कहाँ से पड़ा है, वहाँ पर वहाँ से एक गलवान, यहाँ से एक गलवान रिवर फ्लो करती है, और जो गलवान रिवर है ये श्योक रिवर को ज्वाइन करती है, और अल्टीमेटली जो श्योक रिवर है ये इंदस रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। ऑलराइट, ट्रिब्यूटरी क्या होता है, जब कोई स्मॉल रिवर जो है किसी बड़े रिवर को ज्वाइन करेगी वो that is the tributary. So that was all about Galwan valley and Mahesh Babu को महावीर चक्र मिला। Okay, so the second current affairs for the month of November is Srinagar airport को डिक्लेयर कर दिया गया मेजर एयरपोर्ट। किसने? Civil ministry, civil aviation ministry ने डिक्लेयर किया है श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट को एज मेजर एयरपोर्ट, ठीक है ना। देखिए अभी मेजर एयरपोर्ट क्या है कि अंडर ए ई आर ए, ये जो airport economic regulatory authority act 2008 है, ये डिक्लेयर करता है एयरपोर्ट्स को एज मेजर एयरपोर्ट्स एंड जो मेजर नहीं है नॉन मेजर एयरपोर्ट, चलो नॉन मेजर तो नहीं, मेजर एयरपोर्ट कौन कौन है। अब देखिए इसके लिए क्राइटेरिया इसने रखा है ए ई आर ए, ये जो बॉडी है ये जो एक्ट है इसके अंडर, ये जो रेगुलेशन इसके अंडर एक क्राइटेरिया है कि कौन से एयरपोर्ट मेजर एयरपोर्ट होंगे, कि जिस एयरपोर्ट का एनुअल पैसेंजर ट्रैफिक कितना हो, कम से कम पैंतीस लाख का, ठीक है। तो under airport economic regulatory authority act civil aviation ministry ने श्रीनगर एयरपोर्ट को डिक्लेयर कर दिया गया, गया है मेजर एयरपोर्ट, ठीक है। राइट now हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य, ज्योतिरादित्य सिंधिया शायद, हाँ इसको चेक कर लीजिए, वही हैं ए आर ए। और साथ ही साथ ए आर ए रेगुलेशन, अच्छा जो मेजर एयरपोर्ट्स है इनका जो टैरिफ, इनके टैक्स है, जो भी इनका एक्सपेंडिचर है या जो भी इनकी फ़ीस है वो कौन ओवरव्यू करता है, वो कौन रेगुलेट करता है, यही airport economic A E R A regulatory authority, ठीक है। लेकिन मेजर एयरपोर्ट का जो सारा इकोनॉमिक एक्सपेंडिचर फीस जो है, रेगुलेशन जो है वो वो कौन देखता है, ए ई आर ए। जो नॉन मेजर एयरपोर्ट्स है तो उन उनको कौन रेगुलेट करता है, उनको रेगुलेट करता है airport authority of India. Okay, so that was all about Srinagar airport. तो क्वेश्चन आ सकता है कि आ, कौन से एयरपोर्ट को मेजर एयरपोर्ट रिसेंटली बनाया गया, it was Srinagar airport. In context हम क्योंकि सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर का पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसके साथ ही एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है एनआईटी श्रीनगर और आईआईटी रोपड़ के बीच में। देखिए मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग क्या होता है, एक एग्रीमेंट होता है बिटवीन टू पार्टीज, एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होता है, ठीक है। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ श्रीनगर ने ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया आईआईटी रोपड़ के साथ। अब इसमें बताया क्या गया है कि जो एनआईटी श्रीनगर के जो बच्चे होंगे, दे it is a, लेकिन कौन से जो मेरिटोरियस बच्चे होंगे इनको एक अपॉर्चुनिटी दी गई है कि वो अपना फाइनल सेमेस्टर जो है वो आईआईटी रोपड़ में परस्यू कर सकते हैं या वहाँ पर जाके कोई प्रोजेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि सभी लोग जाएंगे, मेरिटोरियस स्टूडेंट्स। और इस सिलेक्शन के लिए एक बहुत ही प्रोसेस होगा, रिग्रेस सिलेक्शन प्रोसेस होगा, ठीक है ना। और अगर वो ये मतलब अगर ये वो एग्जामिनेशन या जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्वालिफाई कर जाते हैं, then they will go there and, और साथ ही साथ अगर उन्होंने अपने इस स्ट्रीम में, अपने इस सब्जेक्ट में एक्सेल किया, ठीक है, उनको अर्ली एडमिशन पीएचडी प्रोग्राम में दी दी जाएगी इन एट आईआईटी रोपड़ में, ठीक है ना। ये इनिशिएटिव था आईआईटी रोपड़ का ही, इसके बाद ही ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ। So the third current affairs for the month of November is कि श्रीनगर ने ज्वाइन किया है UNESCO creative city network, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization creative cities network का ग्रुप, ठीक है। देखिए अब है क्या ये, ये यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क जो है ये मतलब क्रिएटिव सिटीज़, सिटीज़ को डिक्लेयर किया जाता है यूनेस्को क्रिएटिव सिटी। क्यों? क्योंकि वहाँ की अगर कोई डिस्टिंग्विश्ड कोई ऐसा फीचर है जिससे वहाँ का जैसे कोई किसी सिटी का क्राफ्ट, किसी का कहीं का कुछ डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं जो वो रिवाइव करते हैं, जो चला आ रहा है, ठीक है ना, उसको कंटिन्यू कर रहे हैं, तो उनको क्रिएटिव सिटीज़ का टैग मिलता है। देखिए कैटेगरी कौन सी है, क्वेश्चन इस पे आ सकता है, कौन सी कैटेगरी में, it is craft and folk arts Srinagar का। और साथ ही साथ श्रीनगर, इसी के साथ श्रीनगर जो है बनती है इंडिया की सिक्स्थ सिटी जिसने इस लिस्ट को ज्वाइन किया है आफ्टर। इससे पहले जो जो cities UNESCO creative city network में है वो भी देख लीजिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मे भी पूछा जाए तो। चेन्नई और वाराणसी है, इनको सिटीज़ ऑफ म्यूज़िक के कंटेक्स्ट में क्रिएटिव नेट सिटीज़ में uh, जो है इंक्लूड किया गया है। उसके बाद जयपुर है in terms of crafts and folk arts, Mumbai है फिल्म्स को लेके, और हैदराबाद जो है in terms of gastronomy. Okay, gastronomy क्या है? Gastronomy deals with the cooking of a particular area, यानी कि हैदराबाद अपने क्यूजिन, अपने खाने की वजह से इसको ये टैग मिला है। Okay, so that was all about creative city networks. याद रखिए श्रीनगर ने को इंक्लूड किया गया है इसमें यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क और you UNESCO creative city network अगर डायरेक्टर जनरल जो है अभी इट्स ऑड्री ऑजले, ठीक है। So next current affairs for the month of November is Padma awards J and K में इस बार किस किस को दिए गए। ये सिविलियन ऑनर होता है, ठीक है। तो 2000 इस बार की जो सेरेमनी हुई थी 2020 और 21 की, वो इकट्ठी हुई थी क्योंकि 2020 में पेंडेमिक था, तो आ, ये 2020 और 21 के इकट्ठे ही दे दिए गए थे साथ साथ में ही। आ, इससे पहले आप देख लीजिए कि पद्म अवार्ड्स हैं क्या। पहले हम पढ़ते हैं पद्म अवार्ड्स के बारे में। One of the highest civilian honours है इंडिया का। इसमें लिखा है one of the highest. Highest कौन है? हाईएस्ट सिविलियन और जो अवार्ड है इट इज़ भारत रत्न, ठीक है, भारत रत्न। तो पद्म अवार्ड्स वन ऑफ, इसके बाद फिर पद्म अवार्ड्स आते हैं। इनको देखिए, इनको जो पद्म अवार्ड्स हैं इनको अनाउंस किया जाता है हर साल रिपब्लिक डे पे। ओके, रिपब्लिक डे पे 26 जनवरी के दिन इनको अनाउंस किया जाता है। फिर लेटर ऑन इनको ना मार्च अप्रैल के महीने में इनको प्रेसिडेंट जो है वो सरमनी होती है जहाँ पर पद्म अवार्ड्स दिए जाते हैं। और तीन कैटेगरीज में ये मिलते हैं। Highest order is Padma Vibhushan, उसके बाद पद्म भूषण, फिर पद्मश्री आता है। और दिए किस चीज़ में जाते हैं कि अगर उन्होंने कोई एक्सेप्शनल, जैसे सबसे पहला ऑर्डर आया फॉर एक्सेप्ट पद्म विभूषण, ये मिलता है एक्सेप्शनल या डिस्टिंग्विश्ड सर्विस अगर की हो, कुछ एक्सेप्शनल काम किया हो, कुछ ऐसा डिफरेंट सा काम किया हो फॉर सोसाइटी या फॉर लिटरेचर में, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में ये मिलता है, ठीक है ना। आर्ट फॉर्म में, लिटरेचर में, पब्लिक अफेयर्स में, पॉलिटिक्स में, ठीक। और याद रखिए जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं, आईएएस ऑफिसर्स जो होते हैं, उनको ये अवार्ड नहीं मिलता है। ओके, पद्मश्री हाँ मिल सकता है, लेकिन आफ्टर उनकी सर्विस के रिटायरमेंट के बाद, ओके, तब मिल सकता है, while they are in service तब नहीं मिल सकता। उसके बाद पद्म भूषण है, ये भी डिस्टिंग्विश सर्विस अगर उनने कोई की हो किसी ने तो उनको मिलता है, और पद्मश्री अगर उनने कोई डिस्टिंग्विश या ऐसे कोई एक्सेप्शनल या डिस्टिंग्विश सर्विस की गई हो। देखिए स्टार्ट कब किए गए थे सिविलियन अवार्ड्स देना? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दो सिविलियन अवार्ड्स जो है 1954 में शुरू किए थे, भारत रत्न और पद्म विभूषण। जो पद्म विभूषण था ये पहले ना 1955 से पहले इसको तीन ऑर्डर्स में दिया जाता था, पहला वर्ग, दूसरा वर्ग, तीसरा वर्ग। लेकिन 1955 में इसको वर्ग वर्ग वाले को चेंज कर दिया, पहले वर्ग को पद्म विभूषण, दूसरे वर्ग को भूषण, तीसरे वर्ग को पद्मश्री, विभूषण भूषण श्री, ऐसे आप याद रखिए इसको। अब देखते हैं हम कि स्पेसिफिक हमने किया है सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर का हमने करना है, तो जम्मू एंड कश्मीर में ये किस किस को मिला और किस स्ट्रीम में मिला। पहले हम 2021 में देखते हैं 2021 का पद्म अवार्ड्स किस किस को मिला। तीन लोग याद रखिए आप, गुलाम रसूल खान हैं, मिस्टर चमनलाल सप्रू हैं, और ये जो है ये लद्दाख के हैं, Tsultrim Chonjor if I am not wrong to pronounce, ये लद्दाख के हैं। तो गुलाम मिस्टर गुलाम रसूल खान को मिला है फॉर आर्ट, चमनलाल सप्रू जी को मिला है पद्मश्री, पद्मश्री दोनों को ही पद्मश्री मिला है। सप्रू जी को ये पोस्थ्यूमसली मिला है लिटरेचर और एजुकेशन के लिए। हो गए ये दो, खान साहब को आर्ट के लिए, इनको लिटरेचर एजुकेशन के लिए। ये ये जो हैं टी चौंजोर जो है लद्दाख के, इनको मिला है ये सोशल वर्क के लिए। इसी के साथ 2020 में किस किस को इंक्लूड किया है? 2020 में पहले याद रखिए ये पद्म भूषण जो सेकंड ऑर्डर वाला है, जो सेकंड नंबर पे आता है, मुजफ्फर मिस्टर मुजफ्फर हुसैन बेग को मिला है पद्म भूषण। किसके लिए? पॉलिटिक्स। ये बहुत ही जाने माने पॉलिटिशियंस है इंडिया के, सॉरी जे एंड के के डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी, फॉर्मर डिप्टी चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं ये जे एंड के के। इनको पॉलिटिक्स और पब्लिक वर्क में ये मिला है। इसके साथ ही शिव दत्त निर्मोही, मिस्टर शिव दत्त निर्मोही जी को मिला है पद्मश्री लिटरेचर और एजुकेशन के लिए। ये डोगरी के बहुत फेमस राइटर हैं। और जावेद अहमद टाक को मिला है सोशल वर्क के लिए। सिर्फ याद रखिए इनको मिला है पद्म भूषण मुजफ्फर हुसैन बेग, मिस्टर मुजफ्फर हुसैन बेग को पद्म भूषण, बाकी दोनों को मिला है पद्मश्री। ओके, निर्मोही जी को डो, डोगरी राइटर हैं ये, लिटरेचर एंड एजुकेशन के लिए। जावेद अहमद टॉक को मिला है ये सोशल वर्क के लिए। इसके अलावा 2022 के जो वो अनाउंस, क्योंकि अब हम कर रहे हैं तो साथ ही में ये भी देख लीजिए कि 2022 के जो है वो अनाउंस हो गए हैं, अभी सेरेमनी नहीं हुई है 2022 के रिपब्लिक डे, क्योंकि हमारा हो गया है जनवरी में, तो दो हज़ार बाईस के जो पद्म पद्म अवार्ड्स हैं वो अनाउंस हुए हैं। तो जे एंड के में किस किस को इंक्लूड किया है? सबसे पहले मिस्टर हमारे फॉर्मर चीफ मिनिस्टर और कांग्रेस पार्टी के नेता गुलाम नबी आज़ाद, क्योंकि ये जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हैं, इनको पद्म भूषण के लिए जो है सम्मानित किया जाएगा फॉर पब्लिक अफेयर्स। फिर दो लोग और हैं, विश्वमूर्ति शास्त्री और फैसल अली डार, दोनों का पद्मश्री। इनको शास्त्री, मिस्टर शास्त्री को मिलेगा लिटरेचर और एजुकेशन के लिए और फैसल अली डार को स्पोर्ट्स कैटेगरी में मिलेगा। Okay, so that was all about Padma Awards. Now moving on, next, uh, our next current affairs is uh, एक वॉर मेमोरियल जो है बनाया गया कहाँ पर, सांबा डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पर हमारे वॉर मेमोरियल जो जंग में हमारे सिपाहियों ने अपनी जान दी है उनको ऑनर करने के लिए वॉर मेमोरियल बनाया जाता है। Mister sorry lieutenant Arun Khetrapal war memorial जो है वो बनाया गया कहाँ पर, सांबा में। और ये किस ओकेजन पे इसको अनवील किया गया इस वॉर मेमोरियल को, ऑन the occasion of स्वर्णिम है ये यहाँ पे स्वर्णिम विजय वर्ष, ठीक है, स्वर्णिम विजय वर्ष यानी कि 50 साल of the victory of Indian Army in Indo Pak war of 1971, ठीक है। 1971 जो इंडो पाक वार हुई थी उसमें मिस्टर लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल की जो है उन्होंने अपनी जान जो है उस देश को दी थी, इस देश को दी थी, तो उसमें इन्होंने अपनी जान गंवा दी थी, तो इन्हीं की याद में वॉर मेमोरियल वहाँ पर अनवील किया गया और it was unveiled on the occasion of Swarnim Vijay Varsh, यानी कि इंडो पाक वार के जब 50 साल हुए उसके याद में। इसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट करंट अफेयर्स है about Pakal Dul hydro electric power project, ठीक है। सबसे पहले देखिए ये न्यूज़ में क्यों था। हमारे power union power minister R K Singh ने इनॉग्रेट किया है diversion of Marsuddar river at Pakal Dul hydro electric project. देखिए अभी ये प्रोजेक्ट, do not confuse, अभी ये जो पक्कल डूल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो बन के कंप्लीट नहीं हुआ, सिर्फ इनॉग्रेट हुआ है इसका डाइवर्जन। देखिए जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, प्रोजेक्ट्स पहले देख लीजिए कि है क्या, थाउजेंड पहले फैक्ट देख लीजिए, थाउजेंड मेगावाट है यहाँ पे, मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ में है। मारसुदार देखिए चिनाब की ही ट्रिब्यूटरी है। अगर बड़े स्तर अगर ऑप्शन आया चिनाब तो आप चिनाब भी आ, कर सकते हैं इसका ऑप्शन करेक्ट मार्क। अगर ऑप्शंस में चिनाब नहीं है और मारसुदार रिवर है तो it is exactly on Marsudar river. क्यों? क्योंकि Marsudar is tributary of Chenab. और जो मरसुदार रिवर है ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? नुनकुन ग्लेशियर से ये ओरिजिनेट होती है और जगह है एक भंडारकूट किश्तवाड़ में, वहाँ पर ये ज्वाइन करती है चिनाब को। तो मरसुदार रिवर को याद रखिए और नुनकुन ग्लेशियर को याद रखिए और ये याद रखिए कि Marsudar is tributary of Chenab. Pakal Dul electric hydro electric project is in district Kishtwar. अब यूनियन होम मिनिस्टर ने क्या किया कि इसका डाइवर्जन जो है इनॉग्रेट किया। देखिए जो प्रोजेक्ट्स होते हैं हमेशा रिवर वैलीज में जो है बनते हैं। सी ऐसे अगर पहाड़ पहाड़ है बीच में रिवर फ्लो कर रहा है, दिस इज़ काइंड ऑफ ये वैली बनाती है। तो डाइवर्जन क्या होता है, तो प्रोजेक्ट कैसे बनता है? ऐसे रिवर यहाँ से ये है इसका चैनल यहाँ से फ्लो कर रही है, तो रिवर डैम, कोई भी डैम बनाने के लिए हमें बंद, बंद आपने देखे होंगे, बंद कंस्ट्रक्ट करने पड़ते हैं। तो डाइवर्जन क्या है, वो इस रिवर को डाइवर्ट कर देते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल यहाँ अगर पहाड़ है तो यहाँ से उन्होंने एक टनल खोदी तो इसका जो रिवर है इसका रास्ता बदल देते हैं, ठीक है ना, तो डाइवर्ट कर देते हैं इस तरफ। तो जब तक यहाँ से बंद जो है ये बंद कंस्ट्रक्ट करेंगे, फिर से यहाँ पर जो है कुछ भी मिट्टी शिट्टी डाल के ये टनल बंद करके और रिवर अपने जो ओरिजिनल चैनल है या ओरिजिनल इसका जो बेड है वहाँ से फ्लो करना शुरू करेगी, ठीक है। तो यूनियन होम मिनिस्टर ने इसका डाइवर्जन इनॉग्रेट किया है मरसुदार रिवर का। अब थोड़ा बहुत पक्कल डूल हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट के बारे में देख लीजिए। ये चिनाब रिवर पर है। चिनाब बहुत ही हाई पोटेंशियल है, बहुत सारे इसके अलावा भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो चिनाब रिवर पे है। डूल हस्ती, पक्कल डूल, पक्कल डूल, डूल हस्ती है आपका, आ, आ, इसका ये जो है ये five contribute significantly in fulfilling 500 gigawatt renewable energy by 2030। इसका कंट्रीब्यूशन किस में होगा? It will contribute renewable energy में इसका कंट्रीब्यूशन होगा, क्योंकि इसी दौरान जो है ना, इसी दौरान क्या हुआ था कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 हुआ था ग्लासगो। ये हमारा नेशनल करंट अफेयर्स बनता है, लेकिन फिर भी सुन लीजिए, रिलेटेड है। ग्लासगो यूके में, जिसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया था कि इंडिया जो है वो कंट्रीब्यूट, ग्लासगो में इंडिया ने, इंडिया ने बोला था कि अब हम जाएंगे towards the renewable energy by 2030, ठीक है। 500 गीगावाट इंडिया प्रोड्यूस करेगा 500 gigawatt renewable energy. Conference of parties क्या है कि यहाँ पर ये क्लाइमेट चेंज के लिए जो है होती हैं, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट्स जो है पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक है। क्लाइमेट चेंज के लिए कैसे ग्लोबल वार्मिंग कम किया जाए, पोल्यूशन कैसे कम किया जाए, ओके। तो इसी में क्या हुआ कि प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया कि हम 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो अब प्रोड्यूस करेंगे बाय 2030, और जो, जो पक्कल डूल का जो ये प्रोजेक्ट है इसमें ये कंट्रीब्यूशन अपना देगा, ठीक है। प्रोजेक्ट्स बनते ही किस लिए हैं, ताकि एनर्जी फॉर रिन्यूएबल एनर्जी के लिए। इसी के साथ साथ जो पक्कल डूल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है इसको चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट जो है वो कंस्ट्रक्ट कर रही है। ये सेंटर और स्टेट का एक जॉइंट वेंचर प्रोजेक्ट है। NHPC, national hydro electric power corporation और Jammu and Kashmir power development corporation का एक जॉइंट वेंचर है। Question number, sorry, next current affairs is for the क्या है अगला, police station of Udhampur district news में क्यों है? क्योंकि इसको रैंक नाइन्थ मिला है, ठीक है ना। एनुअली हर साल रैंकिंग होती है ऑल ओवर पुलिस स्टेशंस की इंडिया में, तो इसको टॉप टेन में आया है ये, ठीक है। उधमपुर का पुलिस स्टेशन, अगर स्पेसिफिक पूछे कि कौन सा police station, it is Basantgarh police station. और ये लिस्ट कौन प्रिपेयर करती है टॉप टेन पुलिस स्टेशन की? By ministry of home affairs, ठीक है। एक पोर्टल लॉन्च हुआ है जम्मू एंड कश्मीर में, जिसको जेके बीम्स करके, जेके बीम्स करके, B A M S, BEAMS, BEAMS का ये इकोनॉमी देखिए, budget estimation allocation monitoring system. देखिए पहले समझ लीजिए, देखिए डेफिनेशन इसके इसकी इससे एब्रीविएशन से ही पता चलता है कि बीम्स बजट एस्टिमेशन यानी कि कोई भी अगर प्रोजेक्ट है उस पर कितना पैसा लगा है और उसको मॉनिटर करना, बीम्स का ये काम है, ठीक है। इससे क्या होगा, जैसे for example different different projects बनते हैं, फॉर एग्जांपल देख लीजिए इजी लैंग्वेज में जितना भी एग्जाम से रिलेटेड है वो लिखा हुआ है, आप समझ लीजिए। फॉर एग्जांपल अगर कहीं किस किसी जगह पर सड़क का कोई प्रोजेक्ट है, ठीक है ना, और ये एक प्रूफ है, it is a kind of tool जिससे हम जो लोग हैं देख सकते हैं कि किसी प्रोजेक्ट पर कितना पैसा एलोकेट हुआ है, अभी कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, कंप्लीट हुआ है कि नहीं, कंप्लीट होने से पहले ही जो कॉन्ट्रैक्टर है उसको पैसे तो नहीं मिले, कंप्लीट हुआ है उसके लिए जो कॉन्ट्रैक्टर्स को ना अपना एक प्रूफ देना पड़ेगा, अपनी फ़ोटो जो है उस प्रोजेक्ट की या उस प्रोजेक्ट की या किसी की भी अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो उसमें हम हम लोग भी देख सकते हैं कि कितना बजट किसी प्रोजेक्ट के लिए एस्टिमेट, कितना बजट जो है वो एलोकेट हुआ है, मॉनिटर कर सकते हैं कि काम कब ख़त्म होगा, कितना टाइम लगेगा। इसके साथ ही आपने अगस्त के महीने वाले करंट अफेयर्स में पढ़ा होगा कि एक प्रूफ ऐप लॉन्च हुई थी जम्मू एंड कश्मीर में। ये एक फ़ोटोग्राफिक एविडेंस होता था, होता है इन्हीं क्या इन्हीं ये जो जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं हमारे, इनका एक फ़ोटोग्राफिक एविडेंस होता है। यानी कि देखो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट जो है कॉन्ट्रैक्ट पे काम देती है कॉन्ट्रैक्टर्स को। तो कहा गया प्रूफ ऐप में कि जब तक वो जो काम है, अगर जैसे हमने फॉर एग्जांपल देखा कि सड़क बनाने का काम है, इसका पूरा का पूरा काम जब तक ख़त्म हो गया उसके बाद इसका एक प्रूफ, इसका proof in the form of photograph proof app पे नहीं चढ़ेगा, नहीं डालेंगे या कॉन्ट्रैक्टर्स नहीं दिखाएंगे, तब तक इनको पैसे जो है बिल नहीं मिलेगा। तो प्रूफ ऐप आता था बीम्स के अंडर, बीम्स ये सेंटर की एक स्कीम थी। तो अब जे एंड के ने भी बीम्स जो है अपना लॉन्च कर लिया है, ठीक है। ये एक वेब पोर्टल है। इसके साथ ही दो और स्कीम्स हैं। निर्मला, हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, उन्होंने दो न्यू स्कीम्स जो लॉन्च की हैं जम्मू एंड कश्मीर के लिए, तेजस्विनी और हौसला स्कीम दोनों फीमेल्स के लिए है, जिसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगी फीमेल्स को पाँच लाख की to girls between eighteen to thirty five years, जो अपना बिजनेस, मतलब समझ लीजिए जो भी वुमेन एंटरप्रेन्योर्स होंगी उनको पाँच लाख का असिस्टेंस मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा शिखर एंड शिकारा स्कीम भी है जो पीएनबी बैंक से मिलेगा। ये जो तेजस्विनी और हौसला ये जे एंड के बैंक से है। किस लिए? Tourism, Shikhar and Shikara for the tourism development in Jammu and Kashmir. Shikhar में क्या होगा, दो करोड़ तक का फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगा होटल टूर टूरिज्म इंडस्ट्री को। और शिकारा, शिकारा जो डल लेक में शिकारास होते हैं उनको पंद्रह लाख तक का क्रेडिट मिल सकता है ताकि वो रिपेयर कर सकते हैं, या अगर उन्हें नई खरीदनी है शिकारास तो वो कर सकते हैं इन द कश्मीर वैली।
Last important current affairs for the month of November is Arif Khan का नाम, आरिफ मोहम्मद खान का नाम जो है न्यूज़ में रहा अक्टूबर नवंबर के महीने में। क्यों? क्योंकि ये जम्मू एंड कश्मीर के वाहिद एक, चाहे तो आप इंडिया का, इंडिया के कहिए फर्स्ट स्कायर हैं जो स्कीइंग करते हैं, बर्फ़ पे करते हैं ना स्कीइंग, ठीक है ना। Indian to qualify for two winter Olympic events set to be held in Beijing. Beijing में विंटर ओलंपिक्स हो रहा है, ठीक है, 2022 का, ठीक है। तो उसमें दो डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स में क्वालिफाई करने के ये पहले शख्स बने हैं फ्रॉम इंडिया, ठीक है ना। और वो इवेंट्स क्या है, अगर क्वेश्चन आ सकता है कि सैलोम और जाइंट सैलम किस गेम के साथ रिलेटेड हैं, तो ये स्कायर हैं, स्कीइंग में होते हैं। इसमें क्या होता है कि आ, ऐसे अगर वो स्कीइंग कर रहे हैं तो बीच में कुछ ऐसे फ्लैग्स रखे हैं, हर्डल्स रखे हैं जिनको ऐसे पार करके इनको जाना है, तो ये टर्म्स स्कीइंग के साथ रिलेटेड हैं। और इन्हों इन्होंने ओलंपिक्स में इसी स्कीइंग में, अल्पाइन स्कीइंग में दो इवेंट्स में क्वालिफाई किया है और जहाँ पर वो इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे। देखिए जो विंटर ओलंपिक्स है ये हर चार साल के बाद होता है, तो 2022 का यानी कि पिछला अगर 2018 में हुआ था, अब चार साल के बाद 2022 में हुआ है, अब छः सॉरी चार साल के बाद 2026 में होगा ये, ठीक है। ये 26 में ये जो होगा विंटर ओलंपिक्स, ये इटालियन सिटीज़ ऑफ मिलान और आ, और कॉर्शिनिया इटली में ही होगा ये 2026 का। आप ये याद रखिए कि 2022 का बीजिंग में हो, ये इंपॉर्टेंट है। और अल्पाइन अल्पाइन स्कीइंग क्या होती है, ये हिल स्कीइंग यानी कि माउंटेन हिल से स्कीइंग की जाती है, इसको अल्पाइन स्कीइंग कहते हैं, ठीक है। So that's all for the month of November. Next आपको बहुत जल्दी मिलेगा दिसंबर का और फिर जनवरी का भी, ठीक है। That's all, thank you.